नमस्कार, गुड इवनिंग। आज का हमारा फ्री मास्टर क्लास जो है वो मैरिज के ऊपर है। बहुत अच्छा आ, वे होना चाहिए। देखिए, हम लोग कंफ्यूज पता कहाँ होते हैं astrology, जब हम क्लासिकल चीज को नहीं पकड़ते। अब कोई भी संगीत में आगे जाता है ना तो सारे गामा पा पे तो आना ही पड़ता है ना, क्लासिकल है ना वो। हम लोग जब astrology को डिक्टम और दूसरे तरीके से जब पढ़ेंगे, there are two way to learn the astrology. One is of Rahu's way and second is of Saturn way. Slow and steady can win the race. बड़े ध्यान वाली बात बता रहा हूं मैं आपको, क्योंकि राहु क्या क्या है मैं आपको कह दूंगा वीनस से ऐसे, सेवेंथ हाउस से ऐसे, तो ये शॉर्टकट तरीका है जो राहु का है, आप सीख जाएंगे। लेकिन सदैव कंफ्यूजन बना रहेगा। लेकिन जब आप क्लासिकल वे से सीखेंगे तब आप कभी गलती नहीं करेंगे। देखो, हर हाउस से सेवंथ हाउस उसका पूरक होता है, उसकी फोटोकॉपी होता है, उसका रिफ्लेक्शन होता है। जैसे हम कहते हैं ना दिन और रात, तो वो पूरक है। दान पुण्य हम नॉर्मली एक ही शब्द नहीं बोलते, एक कॉन्सिक्यूटिव वे में बोलते हैं, दान पुण्य दिन रात, तो वो परछाई है। सेवंथ हाउस जो होता है वो हर हाउस से उसकी परछाई है। अब लगन का सेवंथ हाउस वो लगन की परछाई है, सेवंथ हाउस से लगन वो उसकी परछाई है। बात समझ में आया? सिंपल सी बात है। अब हम जब मैरिज पर चलते हैं तो सबसे पहले हमें क्या देखना होता है कि whether there is a promise of marriage और नॉट। पहले तो प्रॉमिस चेक करो शादी है या नहीं है। <clears throat> मैं परसों भी क्लास के अंदर पढ़ा रहा था, एडवांस वैदिक जब मैं पढ़ा रहा था, जिसमें ये बता रहा था कि उच्च उच्च के ग्रह कुछ होते होते है नहीं है, और ऑलमोस्ट क्लास में कंफर्म हुआ, अभी रजनी जी ने भी कंफर्म किया। तो वो चीज है, बड़े ध्यान से आप सीखिए कि अगर कुंडली के अंदर लेट मैरिज योग है तो लेट के सबसे पहले आप दिमाग लगाइए कारक ग्रह कौन से हैं। शनि भगवान है, राहु है, फिर मांगलिक हैं। मांगलिक के लिए मैं सबसे शानदार बात कहना चाहूंगा, एक तो मेरी यूट्यूब पे वीडियो पड़ी है जिसमें पूरी दुनिया खुश हुई थी कि एक मांगलिक आदमी की शादी नॉन मांगलिक से की जा सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं चाहता हूं आप मेरी यूट्यूब वीडियो पर जाइए और देखिए, मैं मांगलिक हूं, मेरी वाइफ मांगलिक नहीं है। बात समझ गए? मैं जीता जागता उदाहरण हूं, मैं मांगलिक हूं, मेरी वाइफ नहीं है, हो सकती है मैरिज। कौन कहता है मांगलिक के चक्कर में पड़ना चाहिए?
और सारी आपको टेक्निक उस एक मिनट की वीडियो में मिल जाएगी। मैं चाहता हूँ देखिए, आप ढूंढिए उसको, वहाँ मिल जाएगी। बताने के तो मैं यहाँ भी बता सकता हूँ, एक सेकंड लगेगा मुझे, पर मैं चाहूँगा आप देखिए। मांगलिक आदमी नॉन मांगलिक से शादी कर सकता है। अब हमें सबसे पहले देखना होता है कि हमारी कुंडली में क्या है कि मैरिज का प्रॉमिस है या नहीं है। देखिए, मैरिज के लिए दो चार्ट हमें देखने होते हैं, one is D one and second is D nine. D nine नवांशा जो होता है वो हमारी मैरिज का होता है, लेकिन हमेशा एक बात याद समझिए, वहाँ पर भी शुक्र नवांशा का कारक है, ये मत भूलिएगा। शुक्र नवांश कुंडली का कारक ग्रह है और डी वन में शादी का कारक ग्रह है, यानी दोनों जगह कारक ग्रह है, पर नवांशा का कारक ग्रह ही शुक्र है। ये बात आप याद रखिएगा, ये डिफरेंस है थोड़ा सा। अब जैसे किसी की कुंडली के अंदर मैरिज ही नहीं है तो कैसे होगा? Suppose someone is having lagna lord and seventh lord, having 2-12 relation or 6-8 relation, it shows little bit delay or no marriage promises. If it is having too much affliction, malefic, then in that case it's totally denied by the person. Simple. कोई दिमाग ही नहीं लगाना भाई। संबंध ही लगन और सप्तम भाव का षडाष्टक हो जाए, दो बारह का हो जाए, पाप प्रभाव ज्यादा आ जाए, ठीक है, <clears throat> राशि संधि में आ जाए, केतु जैसे ग्रह के नक्षत्र में चला जाए, गंडमूल नक्षत्रों में चला जाए, तो मैरिज में दिक्कत आ जाती है, लेट मैरिज हो जाती है। सैटर्न मून सेवंथ हाउस में बैठ जाए तो मैरिज को रोक देते हैं। बात क्लियर है? सिंपल सी बात है, हमको छोटी छोटी सी चीजें समझनी चाहिए। ऐसे ही सैटर्न मार्स भी है, अगर someone is having Saturn Mars in the seventh bhava, could be delay और डिनाइड द मैरिज। क्लियर है? सिंपल सी बात है। मैं जब भी कोई टेक्निक को पढ़ाता हूँ ना, बेसिकली आपको जो प्रोवाइड करता हूँ वो एससीएफ प्रोवाइड करता हूँ। एससीएफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। क्योंकि मैं नाड़ी भी पढ़ाता हूँ, वैदिक भी पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो बड़े ध्यान से आप समझिए, मुझे बड़ा इजी हो जाता है। जब से मैं नाड़ी लोगों को पढ़ाई है, बथेरे उनके कंफ्यूजन दूर हुए हैं। तो जब दूर हुए तो आपको बड़ा फायदा होगा। आपको भी मैं उसमें पढ़ा दूँगा इजीली, कुछ पता थोड़ी लगेगा आपको कि हाँ ये है या नहीं। अब आगे चलते हैं, एक बड़ा अच्छा सूत्र स्टार्ट करने से पहले एक और बताता हूँ। Suppose this is one of the best yoga, the lagna lord and the D nine lagna lord. What I said, lagna lord of D one and the lagna lord of D nine, both are sitting together anywhere in D1. It shows a very good, uh, combination, but one should not marry because he is born for the society, not for the marriage.
I repeat it again, the lagna lord of D one and the lagna lord of D nine both are sitting together in D1 anywhere in the 12th bhava. The person is born for the society, not for the marriage. He should not go for marriage. Clear है? सिंपल सी बात है। चलिए मैं आपको बेहतरीन टेक्निक देने का प्रयास करूंगा, आप नोट डाउन करिएगा और लगाइएगा अपने चार्ट पर कि whether it is working और नॉट। तो इस चीज को आपने देखना है। अच्छा, ये मेरी क्लास स्टार्ट होगी, पहले मैं थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बात कह देना चाहूंगा। Monday स्टार्ट होगी सेवन टू एट, फाइव डेज का ये कोर्स रहेगा, ठीक है, फाइव डेज का ये कोर्स रहेगा और डेली क्लास है Monday टू फ्राइडे, और इसका क्लास रिकॉर्डिंग लाइफ टाइम के लिए रहेगा। क्लास रिकॉर्डिंग लाइफ टाइम है, आपको लाइफ टाइम के लिए मिल जाएगा, ई सर्टिफिकेट मिल जाएगा आपको। और इसका फी मैंने रिड्यूस कर दिया है। Earlier I was charging two triple seven, जिन्होंने पुराना देखा हो या मेरी पुरानी वीडियो देख लीजिए, क्योंकि कुछ लोगों ने, मैंने सभी कोर्सेज पर फीस रिड्यूस कर दिया है बिकॉज दे वांट कि सर हमें आपसे पढ़ना है बट फीस थोड़ी ज्यादा है। So two three four five is the only fee, continuity में रख दिया टू थ्री फोर फाइव। तो कल यानी स्टार्ट होगा ये सेवन P एम पर क्लास स्टार्ट होनी है कल से सेवन P एम से। तो जो एनरोल करना चाहें तो वो एनरोल अपना कर सकते हैं। बाकी आप अपने चार्ट खोल करके बैठ सकते हैं, पड़ोसी के चार्ट खोल के बैठ सकते हैं और टेक्निक को चेक कर सकते हैं। कल है ट्वेंटी नाइन जनवरी को ये कोर्स स्टार्ट होगा, ठीक है, twenty four. Those who are really interested to learn the classical way of, uh, astrology, they should enroll it and learn the techniques, best of the best technique. अब आता है कि सप्तमेश नीच का होगा। मान लीजिए किसी फीमेल के चार्ट में सप्तमेश नीच का, दैट इज वेरी गुड। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, किसी स्त्री की कुंडली में सप्तम भाव का स्वामी नीच का है, भाई साहब उसे खुश होना चाहिए, उसकी मैरिज बहुत अच्छी चलेगी। ये कोई गलतफहमी मत पालना कि सेवंथ हाउस का लॉर्ड नीच का है। मेरे पास ऐसे बहुत सारे प्रमाण हैं जिनका सेवंथ लॉर्ड नीच का है और मैरिज बहुत अच्छी चल रही है। बात क्लियर है? तो ये चीज है, इन चीजों को आपने बारीकी से समझना है और समझ करके ही जब आप आगे चलेंगे तभी आपको समझ में आएगा। क्लियर है? आगे चलते हैं और आपको अच्छे से बताने का प्रयास करते हैं।
Now coming up to the next point, सभी मैलेफिक प्लेनेट जो होते हैं वो डिले मैरिज के कारक होते हैं। अब जैसे सप्तमेश नीच में हो, वो भी कई बार डिले कर देता है। अगर सप्तमेश नीच का है और शुक्र अष्टम भाव में, तो मैरिज जो होती है ना वो करीब पैंतीस चालीस के बीच की एज में होती है। मैं फिर से कह रहा हूं, सप्तम भाव का स्वामी, सेवंथ लॉर्ड का स्वामी, ठीक है जी, हाँ जी, सेवंथ लॉर्ड का स्वामी नीच का हो, क्लियर है, और अष्टम भाव में शुक्र बैठे हों तो, तो मैरिज क्या हो जाएगी, पैंतीस से चालीस की एज के अंदर डिले मैरिज हो गया। आगे चलते हैं, लेट मैरिज के कारक ग्रह जो होते हैं ना, राहु, शनि, केतु एंड सन, ये लेट मैरिज के कारक होते हैं। सप्तम भाव पर इनका प्रभाव आए या सप्तमेश के साथ बैठ जाए, either they have aspect on the seventh bhava or being aspected by the Rahu, Saturn, Ketu to the seventh lord. Simple है, कोई रॉकेट साइंस नहीं पढ़ रहे हैं हम लोग, बहुत इजी वे के अंदर चल रहे हैं। आगे चलते हैं और आपको बताने का प्रयास करते हैं, ठीक है। आपको बड़े इजी वे में समझ आएगा, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अब ये हो गया लेट मैरिज के कारक हैं। लेट मैरिज कारक के अलावा बड़े ध्यान से सीखिए, इंटरकास्ट मैरिज किससे होती है? जो लेट मैरिज के है ना वही इंटरकास्ट है। राहु वीनस, मेरा है ना राहु वीनस, मेरी इंटरकास्ट मैरिज हुई है। बात करता मैं खुद का एविडेंस दे रहा हूं ना, बात समझ रहे हैं। सैटर्न वीनस इंटरकास्ट करा देंगे, ये क्लियर है। डिले भी कराते हैं, इंटरकास्ट भी मैरिज कराते हैं। हाँ, जिनको मांगलिक दोष का विचार है ना, उनको ज्यादा खुजली है तो अट्ठाईस के बाद कर लो भैया तुमको शादी, ऐसा कुछ होता नहीं है। आओगे क्लास में बेहतरीन टेक्निक बता दूंगा, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत सिंपल टेक्निक होती है जिसको अंडरस्टैंड किया जा सके। आगे चलते हैं, लेट मैरिज के अंदर मैंने बता दिया मरकरी और केतु, ये फ्रेंडशिप भी कराता है, शादी भी कराता है लेट। याद रखना केतु हमारा धार्मिक ग्रह है, बड़े ध्यान से समझना, केतु हमारा धार्मिक ग्रह है, धर्म के अनुसार हमारे फेरे करा सकता है या कोर्ट के कोर्ट मैरिज करा सकता है। Ketu represent as per the nadi litigation. तो जहां केतु के साथ जो भी ग्रह होता है, जैसे मार्स या वीनस या Jupiter, keep it in mind, खास तौर से वीनस, आपका उसी बंदे से शादी होगी जिससे पिछले जन्म में रिलेशन था। याद रखना, वीनस केतु वही लड़की मिलेगी जो पूर्व जन्म में थी आपसे, और उसका आपने उधार देना था, इसीलिए आपकी कुंडली में वीनस केतु है। जिस दिन उसका उधार पूरा हो जाएगी, हो जाएगा उस कन्या का, वो आपको तलाक दे देगी, बात खत्म। ऐसे लोग अच्छे संत बन सकते हैं। मैरिज के चक्कर में पता नहीं क्यों पड़ते हैं लोग, मुझे तो ये समझ में नहीं आता। खैर नहीं हो तो ये चीज होता है। अगर सेवंथ हाउस का लॉर्ड हो जाए, सिंपल सी बात है, वो आ जाए केतु के साथ, राहु के साथ, शनि के साथ, तो इंटरकास्ट मैरिज तो कराएगा ही, डिले भी करा सकता है। बात क्लियर है, डिले भी करा सकता है। तो ये चीजें जो है ना, आ, इन चीजों पे हमें ध्यान देना है, और अगर जैसे ही हम ध्यान देंगे तो हमारे को समझ में आ जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं और इन चीजों को और समझते हैं अच्छे से, ताकि हमारे को समझ में आए। कुछ लोग बेचारे लिखने पे फोकस कर रहे हैं, मैं कह रहा हूँ समझ लो तो अच्छी बात है, डाउट हो तो बाद में पूछ लेना कैमरा ऑन करके, किसी ने मना थोड़ी किया है। आप पूछो, दस क्वेश्चन पूछो, मैं आपको बेहतरीन बताने का प्रयास करूँगा। अब लव मैरिज क्या होती है, बहुत सिंपल है। देखो, <clears throat> लग्ना lord with fifth, either they are conjunct या म्यूचुअल एस्पेक्ट हो, वन सेवन हो, वन नाइन हो, क्लियर है, सिंपल सी बात है, फाइव नाइन हो, ये सब लव मैरिज के लोग योग हैं। अब ये कुंडली से भावों से संबंध बना, यही संबंध नक्षत्र से भी तो बन सकता बाबा। नक्षत्र में भी अगर फिफ्थ लॉर्ड जो है वो सेवंथ लॉर्ड के नक्षत्र में है तो संबंध बन गया। एक नक्षत्रीय संबंध होता है, दूसरा कौन सा होता है, भाव संबंध। अगर भाव संबंध है तो आराम से हो जाएगा, नक्षत्र संबंध है तब भी हो जाएगा। लेकिन अगर इसके ऊपर मैलेफिक अफ्लिक्शन है तो शादी के बाद दिक्कत। अब बड़े ध्यान से सीखना, मैं बड़ी अच्छी चीज बताने जा रहा हूं। सपोज किसी का डी वन चार्ट के अंदर कॉम्बिनेशन तो बहुत अच्छे हैं, शुक्र बड़ी अच्छी स्थिति में है, सेवेंथ लॉर्ड बड़ा अच्छा है, आई सेड डी वन में वीनस या seventh lord they are very good position, exalted like that, और डी नाइन में ये पुअर पोजीशन में चले गए थे। क्लियर है?
इसका अर्थ ये होता है कि ये जातक विवाह के शुरू का समय बढ़िया और बाद का समय बस वेपन खुल गए, बॉर्डर खुल गए दोनों के। क्लियर है? बैड है, क्योंकि नवमांशा लेटर ऑन लाइफ को बताता है, बाद में लाइफ में हस्बैंड एंड वाइफ के डिस्प्यूट वाली बात होगी। अब इसी को वाइस से वर्षा कर दो, अगर वीनस और सेवंथ लॉर्ड अच्छी पोजीशन में नहीं है डी वन में, लेकिन डी नाइन में है, तो स्टार्टिंग में हस्बैंड एंड वाइफ में गड़बड़ रहेगी, बट लेटर ऑन उनकी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी हो जाएगी। बस ये ध्यान देना, इसमें कौन सी रॉकेट साइंस है, कुछ नहीं है, सिंपल सा थ्योरी है। आगे चलते हैं। अट्रैक्शन होता है शादी के लिए। अब जैसे वीनस एंड मार्स, ये पत्नी है नाड़ी में, ये पति है। नाड़ी कहती है सात जन्मों का साथ। क्लियर है? सात जन्मों का साथ है ये, बहुत अच्छा है। ये लव मैरिज भी देता है, इंटरकास्ट मैरिज भी दे देगा, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी दे देगा। Venus Mars is the yoga for the trance, it is a yoga for the trance for the yogis. ये समाधि योग भी है, गलतफहमी मत रहना, समाधि इसी की वजह से लगती है, वीनस और मार्स की वजह से। देख लो जितने भी योगियों की कुंडली है आपको वीनस मार्स मिलेगा, क्योंकि मार्स ऊर्जा होता है, वीनस भोग के बाद योग का कारक बनता है। वीनस दो चीजों का कारक होता है, भोग एंड योग। क्लियर है? क्या होता है कि मैंने क्या पाया कि इनकी शादी बहुत अच्छी चलेगी, मेरी कौन सी पुरानी मुझे याद नहीं है, डेमो क्लास में किसी ने क्लास में ही एडमिट कर दिया था, डेमो ही क्लास में मैंने अपनी क्लास में पढ़ाया, ये पाया है 45 की एज के बाद डेमो में जो सज्जन ने बोला उनकी 45 की एज थी, नॉर्मली मैंने पाया है 50 की एज के बाद हस्बैंड एंड वाइफ अलग-अलग कमरे में रहते हैं, they are not living together under the same roof. देख लो, पति पत्नी का योग है, बड़ा अच्छा। दिस इज अ नाड़ी टेक्निक। पढ़ा रहा आराम से, कोई ऐसा कोई रॉकेट साइंस नहीं है जो आपको नहीं समझ में आए, इजी वे में सीखिए, बड़ा अच्छा योग होने पर भी। अब आगे चलते हैं। अट्रैक्शन किससे होता है? मान लीजिए, चलो मैं ना एक काम करता हूं, दो कुंडली बनाता हूं।
उससे आपको अच्छे से और समझ आएगा। आ, हाँ आ गया। ये देखिए, ये मेल का चार्ट है, ये फीमेल का चार्ट है। क्लियर है? यहाँ मान लो लड़के का, चलो मार्स यहाँ ले लेते हैं। क्लियर है? अब लड़की का वीनस कहाँ लेना हमें? वीनस अगर इसके ट्राइन में आ जाए या सेवंथ में आ जाए, लड़की का वीनस यहाँ हो तो ये सेवंथ हो गया, वन सेवन एक्सिस हो गया, इसका ट्राइन लगन हो गया, इसका एक ट्राइन वीनस ये हो गया। क्लियर है? अच्छे से समझ आया? या लड़के का मार्स एंड वीनस जो है इकट्ठे बैठे थे, तो ये अट्रैक्शन है। अट्रैक्शन बहुत अच्छा वर्क करता है, पहली नजर का प्यार, क्योंकि ये भोग का ग्रह है और ये ऊर्जा है उस भोग की, तो इसलिए पहली नजर का प्यार हो जाता है। पहली नजर का प्यार राहु भी देता है। अब आता है कि हमारा पति कैसे मिलेगा, अच्छा मिलेगा, बढ़िया मिलेगा। सिंपल सा है, कुछ नहीं करना, आपने सिर्फ ये देखना है डी वन में सेवंथ लॉर्ड का स्वामी, सॉरी सेवंथ हाउस का स्वामी, <coughs> ये सेवंथ हाउस है आपका, इसका स्वामी जो है वो अच्छी जगह बैठा हो, छह आठ बारह में नहीं बैठा हो तो आपको पति अच्छा मिलेगा, कुल भी अच्छा मिलेगा। मान लीजिए किसी का सेवंथ लॉर्ड एग्जॉल्टेड है तो अच्छी फैमिली में रिश्ता होगा, परिवार अच्छा होगा। अगर एफ्लिक्शन में है तो वहाँ थोड़ा सा गड़बड़ है। अब एक और बात समझिए, seventh lord sitting in the lagna, कोई लगन हो, सप्तम भाव का स्वामी अगर लगन में बैठ गया तो रिश्ता चल के आएगा, बात खत्म। Seventh lord sitting in the lagna, चाहे मेल का हो या फीमेल का हो। आपने सुना होगा अपनी फैमिलीज के अंदर वो लड़की उन्होंने मांग करके ले ली या लड़का मांग करके ले लिया, तो वो यही है, seventh lord sitting in the lagna. अब लव मैरिज भी कर दे, इसी चीज को घुमा लो। देखो क्लासिकल पता होगा तो घुमाना भी आता है। सेवंथ लॉर्ड लगन में चला गया, सेवंथ लॉर्ड, और लगना लॉर्ड सेवंथ हाउस में आ गया, लगना, ये लव मैरिज बन गया। This type of combination you can see in the Indira Gandhi chart. Indira Gandhi ji के चार्ट में चार और दस था, शनि लगन में था और चंद्रमा सप्तम भाव में था, interchange of one and seven. तो उन्होंने लव मैरिज करी थी, बात खत्म हो गया। दिखा रहा हूँ ना आपको, आप चेक कर लो, किसी को नेट पे चेक करना है तो ये चीज है। अगर पाप प्रभाव में, अच्छा एक और बात मैं बता रहा हूं, सेवंथ लॉर्ड अगर मंगल है और फीमेल के चार्ट में हो या मेल के चार्ट, अपने को नहीं लेने देना। सेवंथ लॉर्ड मंगल है, मान लीजिए राहु के प्रभाव में आ गया या ये वक्री हो गया तो गड़बड़ हो गई, <coughs> पति गुस्से वाला मिलेगा या किसी का मंगल ही बैठा होता है। मैंने क्या पाया है अपनी रिसर्च में, वो शेयर करना चाहूँगा। जिन फीमेल या मेल के सेवंथ हाउस में मंगल होता है उनकी शादी में बड़ा तगड़ा लोचा आता है। पर कभी भी आपको मैरिज की सलाह लेनी हो ना, जिसके सेवंथ हाउस में मंगल है उससे लेना, वो जो सलाह दे सकता है वो कोई नहीं दे सकेगा, क्योंकि वो भुगत भोगी है। आप कोचिंग सेंटर देखो ना, आईएएस आईपीएस की कोचिंग होती है, बेचारे आईएएस नहीं बनते, कोचिंग में आते हैं कुछ लोग और दूसरों को आईएएस बना देते हैं, तो भुगत भोगी है ना। फेलियर आपकी मदद कर देगा, सक्सेस वाला आदमी क्यों मदद करेगा? भैया मैं कलेक्टर बन गया, मेरे क्या जरूरत है आपको गाइड करने की, मैं तो अपनी नौकरी करूँगा ना। समझ में आया? सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आगे चलते हैं, पत्नी कैसे मिलेगी? सिंपल सी बात है। ठीक इसी प्रकार अगर सप्तम भाव का स्वामी पीड़ित है तो पत्नी आपको ठीक नहीं मिलेगी। बात क्लियर है? अगर मान लीजिए वीनस जो है सेवंथ लॉर्ड किसी मेल के चार्ट में, व्हाट आई सेड, मेल का चार्ट, सेवंथ लॉर्ड और वीनस दोनों पाप प्रभाव में गए तो पत्नी ऐसी मिलेगी कभी आपका मन नहीं करेगा घर जाने को। दोनों अगर एफ्लिक्शन में है। याद रखिए astrology का नियम है, कारक और भाव का स्वामी दोनों पीड़ित हों, उस भाव का सुख नहीं दिया भगवान ने आपको, उसके प्रति आपको भोगने के लिए जन्म दिया, पीड़ा भोगनी है आपको इस जन्म में। क्लियर है? अब कुछ लोग कहते हैं जी मेरे को वर्किंग वाइफ चाहिए, काम करने वाली बीवी, तो देखिए सिंपल सा है, कोई नहीं है। सैटर्न एंड वीनस कॉम्बिनेशन किसी मेल के चार्ट में है या फीमेल के चार्ट में भी है तो वो वर्किंग गर्ल है। आपको जो पत्नी चाहिए Saturn and Venus sitting together या हैविंग म्यूचुअल एस्पेक्ट या एक दूसरे के नक्षत्र में हो तब भी आपको वर्किंग मिलेगी। या seventh lord sitting in the eleventh भावा, लाभ का स्थान है ना, तो पत्नी से लाभ। क्लियर है? Seventh lord sitting in the second भावा, धन का भाव है, पत्नी से धन का लाभ। तो बहुत सारे कॉम्बिनेशन है, मैंने हल्के से बताए हैं, आप देखिए और उनको यूज करिए। <clears throat> अब आगे चलते हैं, एज का डिफरेंस क्या होगा पति या पत्नी के अंदर? एज का डिफरेंस भी होता है ना। सप्तम भाव में शनि भगवान आके बैठ जाए तो मिनिमम पाँच से सात साल की उम्र का फर्क डाल देंगे पति पत्नी में, क्योंकि शनि महाराज जो होते हैं ना वो दीर्घ आयु के कारक होते हैं, बड़ी आयु के कारक होते हैं। बात क्लियर है? या एस्पेक्ट आ रहा है शनि भगवान का सप्तम भाव में, अब ठीक वाइसे वर्षा करें। अब ये तो हो गया पति हमको बड़ी आयु का मिलेगा। अब जो है प्रियंका चोपड़ा वाला भी पढ़ लो भैया, उसका जो पता नहीं क्या निकलसन क्या नाम है उनका, अमेरिका में वो उसने शादी करी, पति उसका बहुत छोटा है उम्र में। अब उल्टा हो गया ना वाइसे वर्षा। एक तो मैंने शनि का बताया सिंपल सा, दूसरा क्या है, किसी भी फीमेल का अगर सेवंथ लॉर्ड पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में वो बैठा हुआ है, फिर से रिपीट कर रहा हूं, सेवंथ लॉर्ड अगर पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में बैठा है तो उस कन्या को पति छोटी आयु का मिलता है। बस सिंपल सी बात है। और भी बहुत सारे कॉम्बिनेशन है, I will reveal in the class itself. आगे चलते हैं। होता क्या है कि हम लोग <coughs> मैच मेकिंग पर फोकस करते हैं, मैं इस पर करता ही नहीं फोकस। ये बहुत बात की चीज है मैच मेकिंग। अब आप ध्यान से देखिए, मेरे पास जीता जागता उदाहरण है, मैं अपने क्लाइंट का ही बता रहा हूँ, नाम थोड़ी ले सकता हूँ किसी का। वो एडवोकेट है, उसके हस्बैंड भी एडवोकेट है, तो पहले मेरे से उपाय लेते रहे शादी के। The girl was under the साढ़े साती, वो साढ़े साती में थी और मेरे से उपाय ले लिए तो शादी की बात उठी, लेकिन मेरे से फाइनल टच में टच नहीं किया, मेरे को छुआ नहीं उन्होंने, शादी कर दी। आज तक वो सिर पकड़ के बैठ रही है। कभी भी लड़की और लड़के की दोनों की साढ़े साती नहीं होनी चाहिए at the time of marriage. दोनों के अंदर परिवर्तन आ रहा है, संघर्ष आ रहा है। एक ही हो तो चल जाएगा बाबा, दूसरा उसका संभाल लेगा, सपोर्ट दे देगा। भैया दोनों की साढ़े साती चल रही है, सपोर्ट कौन देगा? सिंपल सी बात नहीं समझते, ऐसे नहीं होता। <coughs> दूसरा, जब आप शादी के लिए किसी कुंडली को देखते हैं लड़का या लड़की की, तो ये भी तो ध्यान दें कि आने वाली दशाएँ प्रॉस्पेरिटी लाने वाली हैं या मारक दशाएँ तो नहीं आ गई या आएँगी। दशाएँ देखो, क्या शादी के बाद वो लोग ग्रोथ करेंगे? तो कैसे ग्रोथ करेंगे? क्या शादी के बाद उनकी उत्तम दशाएँ हैं या वर्तमान में जो दशाएँ चल रही हैं वो शुभ है या अशुभ है? ये कौन देखेगा भाई?
<clears throat> आगे चलते हैं। फिर आता है सेक्स लाइफ है जिस पर मैरिज टिकी है। अष्टम भाव और द्वादश भाव ये दोनों बेडरूम के भाव है। अगर ये एफ्लिक्शन में है, शनि राहु केतु जैसे ग्रह बैठे हैं, तो भैया बेडरूम सुख है नहीं, खाम खा पंगा लो मत, बात खत्म। खाम खा का पंगा लो नहीं, कारण क्या है कि दिक्कत आ जाएगी आपको। आगे चलते हैं। <clears throat> अब क्या होता है कि जैसे तुला लगन वाले हैं, मैं तो उनको प्यार से एक सीधी सी बात कहता हूं, मेरे पास कोई तुला लगन वाला कंसल्टेंसी के लिए आता है तो मैं उसे कहता हूं भैया तेरा कैरियर तभी बनेगा। उसका क्वेश्चन होता है सर मेरा कैरियर कब बनेगा? भैया काल पुरुष का सेवंथ हाउस की जो राशि है वो आपका लगन है, या आपका नवमांश तुला लगन का आ जाए तो शादी करने पर ही आपका भाग्य उदय होगा, बात खत्म। इसमें कौन सी रॉकेट साइंस है? अगर भाग्य का स्वामी सप्तम भाव में बैठ जाए <coughs> तो आपका भाग्य कब उदय होगा? विवाह के पश्चात। सीधी सी बात, सप्तम भाव का स्वामी अगर लगन में बैठ जाए तो कन्या के आने पर आपका नेम फेम आ जाएगा, आपकी प्रॉस्पेरिटी बढ़ जाएगी, क्योंकि लगना means I me my self. तो इस तरह से हमें लेना है। अब शादी कब होगी? भाई दशा आने पर ही तो होगी। अब देखो ये शादी का मैं समझाता हूं कब होगी। मैं कभी भी जिस लड़की की नाइन्थ हाउस में बैठे ग्रह की दशा चल रही हो या नाइन्थ हाउस का स्वामी की दशा चल रही हो, मैं नहीं रिकमेंड करता कि उससे शादी करो। नो एंड नेवर, मैं नहीं रिकमेंड करता। दशा जो है इधर देखिए, सेकंड हाउस की, फिफ्थ हाउस की, सेवंथ हाउस की, एट्थ हाउस की, ट्वेल्थ हाउस की हो तो <coughs> विवाह होता है। दशा का मतलब है एमडी, एडी, पीडी। बात क्लियर? तभी विवाह होगा, अन्यथा विवाह नहीं होगा। मैं क्लास में पढ़ाता हूँ तो अभी परसों फ्राइडे की क्लास की बात बता रहा हूं, तो ये समझाया भाई आपके घर में एमसीडी का पानी आता है सात से आठ, ग्यारह बजे मोटर चलाओगे पानी नहीं आएगा, खाम खा के उपाय कर रहोगे कोई फायदा नहीं है। भाई दशा है, नहीं हो रही, दिक्कत आ रही, अब करो ना उपाय, अब लगेंगे उपाय, क्योंकि भावों की दशाएं आ रही हैं। Second house, fifth house, seventh house, eighth house and twelfth house. Second house की दशा का क्या लाभ है भैया? आप सिंगल है और ये फैमिली है, आप फैमिली वाले बनेंगे, बात खत्म, आपकी फैमिली बनेगी। फिफ्थ हाउस की दशा से क्या होगा भैया? शादी के बाद आपके पास संतान आएगी, आपके पास क्या आएगी? संतान आएगी। सेवंथ हाउस क्या है? आपका जीवन साथी है।
समझ में आया? अष्टम और ट्वेल्थ हाउस क्या है? आपका भोग है, आपका बेडरूम सुख है, बात खत्म हो गई। जब तक इन भावों की दशा नहीं है भाई साहब आप क्या कर रहे हैं? टाइम वेस्ट कर रहे हैं। अगर नहीं है इनमें से किसी की भी एमडी एडी पीडी, खाम खाम उपाय करके अपना पैसा समय ना नष्ट करें, क्योंकि वेस्ट है। जब पीरियड ही नहीं है तो क्या फायदा हो गया। आगे चलते हैं। <clears throat> देखो अब विवाह के कारक ग्रह कौन से होते हैं? जुपिटर, वीनस, राहु। पंजाब के अंदर राहु को ना ब्याहू बोलते हैं, लाल किताब वाले। पंजाब में राहु को ब्याहू बोलते हैं। जुपिटर विवाह गठबंधन, वीनस कलत्रकारका नाड़ी और राहु विवाह, ये सब विवाह के कारक ग्रह हैं। इनकी दशाओं में विवाह होना तय है, बशर्ते आपकी कुंडली में प्रॉमिस हो। अगर प्रॉमिस नहीं है तो ये ग्रह भी बेकार हो जाते हैं। ये बारीकी चीज समझनी चाहिए, ये शादी कराने वाले ग्रह हैं। बात क्लियर है? <clears throat> अब डी नाइन में, डी नाइन, डी नाइन का बताता हूं। सेवंथ हाउस में बैठे ग्रह, कोई भी ग्रह बैठे हों या डी नाइन का सेवंथ लॉर्ड, इसकी दशा में विवाह होता है। बात क्लियर हो गया? डी नाइन का सेवंथ हाउस लॉर्ड या सेवंथ हाउस में बैठे ग्रह की दशा में विवाह होता है। अच्छा, राहु केतु की ना बड़ी शानदार चीज बताता हूं आपको। राहु कई बार क्या करता है फैमिली के अंदर, लड़का जी हमारा पच्चीस हजार रुपए कमा रहा है, शादी हुई तो पता लगा पंद्रह हजार कमा रहा है। It's an cheating, one should be very careful during the dasha of Rahu, क्योंकि राहु मटेरियलिस्टिक ग्रह है, keep it in mind. Desire है वो, वो डिजायर जो होती है ना वो ग्रीडीनेस में भी बदल जाती है। भैया हर एक की डिजायर है कि मैं मर्सिडीज में घूमूं, वो ग्रीडीनेस ही तो है। साला अर्निंग तो हमारी दस हजार रुपए की है, मर्सिडीज की बात सुनते हैं, तो वो ग्रीडीनेस है, डिजायर थोड़ी है वो। समझ में आया? और केतु क्या रोल करता है? दादा दादी ताऊ चाचा बुजुर्ग बड़े, अरे बेटा मैं मरने वाला हूं, मेरे सामने तेरी शादी हो जाए, मैं तेरी शादी देख लूं। भाई साहब केतु उल्टी सीधी शादी करा दे, ये बात पक्की मान लेना, बाद में भुगतना आपने। दादाजी तो अपना मिठाई खा के निकल गए पतली गली से दूसरी दुनिया में, समझ गए, भुगतना अब आपने है सारी जिंदगी। तो भैया राहु केतु की दशाएं हो देख लेना। वैसे एक बात बताऊं, सृष्टि का मैं एक अपवाद हूं, मेरी, मैं कभी किसी को रिकमेंड नहीं करता, मैं डेमो में नहीं बताता ये बात, जबकि मैं अपनी क्लास में बताता हूँ। भाई साहब मैं जीता जागता उदाहरण हूँ, राहु की महादशा केतु की अंतर्दशा में शादी है मेरी। मैं किसी को रिकमेंड नहीं करता। सृष्टि हर चीज का अपवाद रखती है, ये याद रखना, बशर्ते आपको कुंडली पढ़नी आनी चाहिए। क्लियर है? आगे चलते हैं। अब ट्रांजिट के ग्रह जो होते हैं वो विवाह के सहायक होते हैं, वो होते हैं शनि। शनि कहता है मैं तेरा काम कर दूंगा, काम कर दूंगा। और जुपिटर क्या कहता है, मैं तेरे को ब्लेसिंग दे दूंगा। क्लियर है? तो जब तक इन दोनों की ब्लेसिंग नहीं आएगी, ना तो किसी का जन्म होता है, ना विवाह होता है, ना मरण होता है। ये दो ग्रह, इनको ड्यूल ट्रांजिट कहते हैं। क्लियर है? विवाह का सुख हर हर डिविजनल चार्ट का फोर्थ हाउस उसका सुख है। अब बड़े ध्यान से देखिए, जैसे मैं डी वन से बता दूं, डी नाइन से एक ही बात है, सीखो आप। अब ये डी वन चार्ट है, लगन मैं हुआ तो ये मेरा सुख है। अब ये डी नाइन चार्ट है तो मेरे विवाह का सुख है। अगर ये fourth lord, fourth house of the D nine पापी ग्रह बैठे हैं या पापी ग्रहों की दृष्टि है तो सुख में कमी है, सीधी बात। अब मैं जब कभी वो पढ़ाता हूं ना, अभी मैंने एडवांस कोर्स पढ़ाना है डी टेन का, ये नाइन्थ हाउस होता है ना डी नाइन में, वैसे मैं बता रहा हूं डी टेन के अंदर जब आएगा मेरा कोर्स मैं पढ़ाऊंगा, डी टेन के अंदर जो नाइन्थ हाउस होता है ना, ऑफिस में अंगूठा लगा के आप जाते हैं, टाइम टेबल को रिप्रेजेंट करता है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है। The ninth bhava of D nine represent your responsibility, your time table, either you yourself or the company where you are working. So what is the responsibility of the marriage has to be seen from the ninth bhava. कि आप विवाह की जिम्मेदारी उठा सकते हैं नहीं उठा सकते, सिंपल सी बात है। बहुत सारी चीजें हैं, I will reveal in the class. अब क्या है कि विवाह का सुख हो गया, अब आगे चलते हैं, मैच मेकिंग का पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट होता है। मांगलिक दोष का मैंने बता दिया, एक मिनट की वीडियो मेरी देख लेना, कोई दिक्कत नहीं है, मांगलिक दोष हो गया। अब होता है सबसे, उसमें बत्तीस पॉइंट होते हैं, सात भुकुड़ के होते हैं, आठ नाड़ी दोष के होते हैं। बात क्लियर है? भुकुड़ शब्द का अर्थ होता है लेन देन, पति पत्नी में लेन देन।
वो बुकुट होता है। और नाड़ी क्या होता है, अगर एक ही दोनों का नक्षत्रों का मिलन से बुकुट, क्योंकि जितने भी सॉफ्टवेयर है ना आपके, उनके अंदर फीडिंग है। मान लीजिए किसी का लड़के का रोहिणी नक्षत्र है, लड़की का हस्त है, तो वो सॉफ्टवेयर डिनाई कर देगा। बात क्लियर हो गया, वो डिनाई कर देगा। पर मैं कुंडली में आपको सारी चीजें दूँगा कि ये कोई दोष नहीं है, ना तो उसके पास भुकुट दोष है, मैनुअल है। घड़ी के हिसाब से एक मिनट लगेगा आपको मैनुअली सीखने में, बात खत्म, एक मिनट लगेगा। वो सॉफ्टवेयर आपको डिनाई करेगा, लेकिन आपका सेम नक्षत्र में जन्म है तो मना कर देगा, नाड़ी दोष बताएगा। नाड़ी दोष से लोग डर जाते हैं क्योंकि नाड़ी जो है वो आपके आने वाली संतानों को बताता है, उसमें रिटार्डेड बच्चे पैदा होंगे, बहुत सारा हॉरर मूवी की तरह लाइनें लिखी होंगी। ऐसा कुछ नहीं है। मेरी क्लास में रेखा जी थी बॉम्बे में, तो उन्होंने पढ़ा तो उन्होंने कंफर्म किया मेरे एक रिलेटिव का जो है वो मैरिज हुआ है सेम नक्षत्र के अंदर। फिर मैंने टेक्निक सिखाई थी उनको कि भाई इस वजह से जो है दोष नहीं लगेगा नाड़ी का, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं तीन कॉन्जिक्यूटिव वे में। कौन से होते हैं पॉइंट? पहला पॉइंट होता है कि पति पत्नी का क्या आत्मा का मिलन है, हाउ टू सी। दूसरा आता है चंद्रमा से देखना है क्या मन का मिलन है, दोनों का मन मिलेगा, अपन बत्तीस गुणों पे फोकस कर रहे हैं। तीसरा पॉइंट आता है क्या फिजिकल अट्रैक्शन है, सेक्स अट्रैक्शन जिसे आप बोलते हैं, क्या वो है। ये तीन ही तो पॉइंट आएँगे, आत्मा, मन और ध्येय। थ्री डायमेंशन थ्योरी होती है ज्योमेट्री के अंदर, तो वो है तो अच्छी बात है, नहीं है तो दिक्कत है, बात खत्म हो गया। आगे चलते हैं। अब जैसे मैं एक और थोड़ा सा आपको सिखाना चाहूँगा, आप सीखिए इन चीजों को। अब जैसे सॉफ्टवेयर पता कैसे उठाता है, चलो मैं थोड़ा सा बता ही देता हूं आपको। अब सॉफ्टवेयर बताएगा कश्यप गोत्र क्या है। सॉफ्टवेयर के अंदर कश्यप, ओहो पा लिखना था, सॉफ्टवेयर के अंदर ना कश्यप गोत्र आएगा। अब इसमें क्या होता है कि नक्षत्र आएँगे, ठीक है। <clears throat> एक सेकंड, किसी ने ज्वाइन करना है। चलो इसकी बजाय ना मैं आपको अंगीरा का बता देता हूँ, ज्यादा अच्छा रहेगा। अंगीरा ऋषि हैं, ये गोत्र है, उनका अंदर कौन कौन से नक्षत्र के गोत्र आएँगे? कृतिका, मघा, अनुराधा, घनिष्ठा। जैसे ही आप मैच मेकिंग के लिए जाएँगे, मान लीजिए बॉय का कृतिका है, लड़की जो है वो घनिष्ठा में पैदा हुई है, तो वो आपको नाड़ी में जीरो अंक दे देगा आठ में से। लेकिन मैं सिखाऊँगा कि आप शादी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दोष नहीं है, सिंपल सा है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। बात क्लियर है? अगर मान लीजिए लड़का और लड़की दोनों का ही कृतिका नक्षत्र है तो नहीं होगी शादी, ये आपको सभी एस्ट्रोलॉजर बोलेंगे, but I will teach you in the class, नहीं हो सकती है। अब आता है डाइवोर्स के अंदर। डाइवोर्स के अंदर क्या होता है कि मेल फीमेल चार्ट के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट ग्रह होता है कोर्ट कचहरी का, पहले वाला ग्रह जो समझिए वो है केतु, दूसरे हैं शनि भगवान। जज साहब का काला कोट है ना, वकील का भी काला कोट है, और केतु लिटिगेशन कोर्ट कचहरी का कारक ग्रह है। बात क्लियर है? फिर होता है एक लंबे समय के लिए जाना, क्लियर है, और या वापिस आ जाना या बिल्कुल ही नहीं आना, यही तो होती है ना बातें सेपरेशन। एक होता है टेम्परेरी सेपरेशन, वाइफ रूट के चली गई, चार महीने के लिए चली गई, आएगी नहीं आएगी, क्लियर है। अब आपकी अभी यही किसी फीमेल का चार्ट में सेवंथ हाउस में चंद्रमा है, पक्का एक बारी चाहे मिनिमम रूट करके मायके गई होगी। अगर फीमेल के सेवंथ हाउस में चंद्रमा बैठा है तो एक बारी उसे पक्का रूट करके जाना है, ठीक है। तो ये होता है। अब कोई कहे जी मेरा नहीं है, तो there are some other combination too also, but we are learning the fundamental concept of it. आगे चलते हैं, एक और अच्छी बात बताता हूं। सिंह लगन का अर्थ होता है कंप्रोमाइज। जिनका भी लियो लगना है उनको मैं हाथ जोड़ के बोलता हूं, आपकी शादी नहीं है, आप शादी तभी करें अगर आप में कंप्रोमाइज करने की ताकत है। क्लियर हो गया? क्योंकि लियो ही लगना ऐसा है जिसका सेवेंथ लॉर्ड शनि है, सूर्य शनि की बनती नहीं है, सिंपल सी बात है। तेरी शादी कम, कंप्रोमाइज ज्यादा है। आगे पॉइंट पर चलते हैं अच्छे से। फिर क्या है कि अगर आपने छत्तीस बत्तीस गुण मिला लिए, लड़की या लड़का, मैलेफिक एफ्लिक्शन है, कुंडली में खराबी आ रही है, देखिए बर्थ नक्षत्र को देखिए, अगर पुनर्वसु में कोई पैदा हुआ है, पुनर्वसु का मतलब है रिपीट, रिपीटेशन, शादी रिपीट करा सकता है वो, उसमें ताकत है, because you are born in Punarvasu nakshatra ना। बात क्लियर है या नहीं है? विशाखा नक्षत्र जो होता है ना, वो राहु का कर्ज कैरी करता है, इनकी भी मैरिज में दिक्कत आती है। बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं। बात क्लियर है? आगे चलते हैं। बहुत सुंदर चीज बता रहा हूं। मेरे पास जब भी कोई कंसल्टेंसी के लिए आता है मैं उसे हाथ जोड़ देता हूं। सप्तम भाव में अगर वक्री ग्रह बैठा है, सॉरी छठे घर में वक्री ग्रह बैठा है या छठे भाव का स्वामी वक्री है और गलती से उसकी दशा है, भाई साहब तलाक जो है ना वो कोर्ट कचहरी से तो होना नहीं है। आप कंप्रोमाइज कर लो तो सुखी रहोगे, वरना सारी जिंदगी तारीखें भुगतते रहना, होना होना कुछ है नहीं। छठे घर में वक्री ग्रह बैठ जाए तो तलाक आसानी से नहीं होने देगा भी। तो मैं सिखाऊंगा टेक्निक कि कब कंप्रोमाइज का टाइम आएगा, आप कंप्रोमाइज कर लीजिए तभी हल है, अदरवाइज तो टाइम निकल जाएगा, जिंदगी खराब हो जाएगी, कोई फायदा नहीं है। तो आप जो है इस चीज को कर लीजिए। अब आता है रीमैरिज की बात आती है। रीमैरिज कैसे होता है? Seventh lord sitting in the dual sign, द्विस्वभाव राशि डी वन में, मान लीजिए आपका सेवेंथ लॉर्ड डी वन में द्विस्वभाव राशि में बैठा है, मेल का चार्ट है ना, तो डी नाइन में देखिए कहीं वीनस भी तो नहीं ड्यूल साइन में चला गया, कारक है ना वो शादी का, तो दो शादी की बात हो सकती है। बात समझ में आया या नहीं आया? क्लियर है? अब आते हैं ड्यूल मैरिज के बाद, दो शादी के बाद। देखो पहली शादी होती है ना सप्तम भाव से, दूसरी शादी होती है नाइन्थ हाउस से, तीसरी शादी होती है एकादश भाव से। मेरा एक क्लाइंट कह रहा है सर मेरे को चौथी करनी है, मैंने भैया मुझे बख्श दे, तो वो लगन से देखी जाती है फोर्थ मैरिज, तीन हो गई थी बेचारे की। ठीक है जी, ऐसा सुख हर एक को नहीं देता भगवान। ठीक है। <clears throat> अब एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर क्या होता है? वीनस राहु होता है, वीनस केतु होता है। ये एक्स्ट्रा मैरिटल वीनस केतु क्या होगा? वो सीक्रेट वाला देगा, सीक्रेट वाला तो वीनस राहु भी देगा, बट ये लव में बदल जाता है। प्यार जो होता है ना शादी में भी बदल देता है, बदल तो वो भी देता है। <clears throat> दूसरा क्या होता है? इलेवेंथ हाउस आपका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर का भी है, ये कोई गलतफहमी में ना रहे। अगर वहां राहु बैठा हो तो उसका तो गुण धर्म बन गया, वो दे करेगा, दशा आने तो दो, दशा आने तो दो, उसका तो गुण धर्म बन गया कि उसने देना है, वो तो बैठ गया। भैया कोई भी राशि उससे नहीं लेना देना अपने को। आगे चलें, मैंने अपनी क्लास में चेक किया था एक फीमेल का, she is also a good astrology teacher and she is having Jupiter and Ketu in her fifth house. तो जब मैं पढ़ा रहा था, she confirmed in the class, I don't know about her. ये विडो योग है। फिर मैंने अपनी रिसर्च में पाया, क्योंकि नियर अबाउट 24 इयर्स मुझे धक्के खाते हो गए हैं सिलबट्टे के साथ। आज भी मैं स्टूडेंट हूँ, मैं ये नहीं कहता मैं टीचर हूँ, भैया मैं आज भी स्टूडेंट हूँ, मूर्खानंद स्वामी हूँ, मेरे को कोई ज्ञान नहीं है, क्योंकि ज्ञान का अभिमान और अहंकार आएगा आप में अगर आप सोचते भी हैं तो। जैसे धन का अहंकार आता है वैसे ज्ञान का भी आता है। शास्त्र में सबसे बड़ा अहंकार ज्ञान का कहा गया। ज्ञान की निवृत्ति के लिए रावण ने राम से युद्ध किया था। ज्ञान तो से था पर ज्ञान का अहंकार था। ठीक है, तो इन चीजों को हमको समझना है। Jupiter sitting in the eighth house, it also gives a widow yoga to a female. Clear है? अब एक और सुंदर बात बताता हूं जाते जाते, और आपके किसी के भी कोई क्वेरी हो अपना कैमरा ऑन कर ले, मेरे से पूछ लीजिएगा। उससे पहले मैं एक सुंदर बात बता रहा हूं। अब आपने बिटिया की शादी करनी है, बिटिया की शादी करनी है, बिटिया सो रही है साउथ वेस्ट के रूम में, रिश्ता होगा ही नहीं, क्योंकि वो तो स्टेबिलिटी वाला जोन है, उसको मूवमेंट वाला जोन दो, उसको नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में सुलाइए ताकि वो मूव करे। समझ में आया डिफरेंस? सारा कुछ पढ़ा दिया आपने, astrology सीख ली। मैं बीच में ये भी टिप्स दे देता हूं कि भैया क्या हुआ। अब कुछ लोग कहते हैं कि हम तो रिश्ता कर रहे हैं, रिश्ता तो आ नहीं रहा, हम तो उपाय भी कर रहे हैं और दशा भी आ रही है, नहीं है। तो आपके पास अपॉर्चुनिटी नहीं आ रही ना। Now you check your north direction है बाबा, नॉर्थ डायरेक्शन आपकी अपॉर्चुनिटी है, तो आ नहीं रही है। अच्छा अपॉर्चुनिटी आ गई तो कम्युनिकेशन में दिक्कत आ रही है रिश्ते में। Then you check your east direction, आप ईस्ट डायरेक्शन को चेक करिए, वो आपका कम्युनिकेशन का है। सिंपल, सीखे इतने में भी, इसमें कोई रॉकेट साइंस थोड़ी है, इजी वे होना चाहिए, हर टेक्निक को जोड़िए। आप कोई भी बोल सकते हैं, अपने को अनम्यूट करके बोल सकते हैं, बोलिए। हाँ जी अंजू ग्रोवर जी बोलिए, क्या कहना चाह रहे हैं? आ रहा हूं जी टिप जी, आ रहा हूं, आ रहा हूं, आ रहा हूं आपके पास। हाँ जी अंजू ग्रोवर जी बोलिए।
नमस्कार आ, आ, सर आपने जुपिटर जो एट्थ हाउस में बताया तो वो भावनाश करता है इसलिए, पर वो आपने बोला ना कि सही विडो योग है, उसका लॉजिक क्या है सर?
आज ये क्लास में पूरा सिखाऊंगा, क्यों घबरा रहे हैं? अष्टम भाव का कारक ग्रह शनि होता है, आपको पता है ना?
जी सर।
अष्टम भाव में काल पुरुष की राशि वृश्चिक होती है। That sign is being called the sign of transformation and the bhava is also represent transformation. दो हिंट दे दिए।
Thank you.
हाँ जी एचपी जी बताइए, बोलिए, अनम्यूट करो अपने आप को, अनम्यूट करो। हाँ अनम्यूट करो प्लीज। आपने अनम्यूट नहीं किया अभी अपने आप को, अनम्यूट नहीं कर पा रहे आप। अनम्यूट कर लो, फिर मेरे से बीच में ही चाहे बोल लीजिएगा।
ऐसे मुझे पूछना था। नमस्कार सर।
नमस्कार नमस्कार, हाँ बोलिए सुरेंद्र कौर जी।
ऐसे आपने जो पूछा बताया ना
अनम्यूट कर लिया सर।
हाँ मैं बस आ रहा हूँ, आपका हो गया अनम्यूट।
पुनर्वसु
हाँ सुरेंद्र कौर जी
जी जी।
पुनर् पुनर्वसु नक्ष- नक्षत्र वाले रिपीट करते हैं, उसका क्या मतलब कि दो शादी होती है उनकी?
बोलिए। नहीं नहीं, जरूरी नहीं है, कुंडली में योग भी होने चाहिए, ऐसा नहीं होता। अगर योग है तो पुनर्वसु नक्षत्र एक्टिवेट हो जाएगा, वो करा देगा शादी दूसरी पे।
अच्छा।
सर।
ठीक है। हाँ जी एसपी जी बोलिए, क्या कहना चाह
हाँ जी सर। सर मुझे आपका कोर्स शुरू से ज्वाइन करना है सर।
मम्मी बिल्कुल भी डिस्टर्ब मत करो, मैं कर दूँगा थोड़ी देर प्लीज।
रहे? ज्वाइन करना है, समझा नहीं मैं।
सर ये मैंने आपकी फर्स्ट क्लास अटेंड किया ना।
भैया ये यही है बस, और क्या है। शादी का कोर्स है वो तो, अगर आपको astrology नहीं आती तब वैदिक का पूरा कोर्स करिए ना आप।
हाँ जी सर।
हाँ
तो उसके लिए क्या ऑप्शंस हैं?
वो तो अभी आएगा मेरे को, आप व्हाट्सएप पर हेलो हाई लिख दीजिए, मेरा यूट्यूब पर, अ, मोबाइल नंबर है, वहाँ व्हाट्सएप पर हेलो हाई लिख दी, जब कभी आएगी। मैं करीब बत्तीस कोर्स पढ़ाता हूँ अभी, शायद वो पचास भी हो जाएँगे, तो कब आएगा भगवान जाने।
सर आपका व्हाट्सएप नंबर बताएँगे sir?
हाँ, seven five double six
Seven five double six.
seven six seven triple five.
Okay sir, thank you.
Call करना मत, लगेगा नहीं। धरती पर जहाँ मैं रहता हूँ ना, पृथ्वी लोक के जिस भू भाग में, वहाँ सिग्नल ही नहीं है, कोई फायदा नहीं है।
Okay sir. Sir message कर सक, कोर्स के लिए ही पूछना
हाँ भाई साहब मैसेज पाँच सौ एक करो, कोई दिक्कत नहीं है। और बोलो
सर। अगर कंसल्ट करना हो तो
हाँ तो करो ना, किसने कहा मना किया भाई? पहले मैं कंसल्टेंट ही था, पढ़ाना तो अभी पौने तीन साल ही हुए हैं मुश्किल से।
किसी नंबर पे? सर इसी नंबर पे ही कंसल्ट होगा?
हाँ हाँ सब हो जाएगा, चिंता नहीं करे मेरे भगवान। हाँ जी कपिल गुंजाल जी बोलिए सर, आप क्या पूछना चाह रहे हैं मेरे भगवान?
सर जैसे आपने बताया पूर्ण वसु नक्षत्र के बारे में, मान लो वृश्चिक लगन है और मंगल और शुक्र पंचम भाव में है,
गुंजाल। हम्म।
तो इसमें क्या योग बनता है?
नहीं नहीं, पहले तो ये बताइए बंदा पुनर्वसु में पैदा हुआ है या नहीं है?
हाँ जी, पूर्ण पूर्ण वसु में फर्स्ट फर्स्ट चरण में।
हाँ नहीं नहीं, फर्स्ट है, द्वितीय है, तीसरा, बस आ गया ना पुनर्वसु नक्षत्र आ गया ना, मुद्दा ही खत्म हो गया।
हाँ, नक्षत्र जो आपने बताया ना पूर्ण वसु है और
हाँ अभी अभी मैंने ये भी बताया था आपको कि मंगल और शुक्र लव मैरिज भी कराते हैं, क्लियर है? ठीक है, लेकिन बुढ़ापे में मियाँ बीबी अलग हो जाते हैं।
जी। हम्म,
यहाँ पुनर्वसु अगर है तो हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। अब पुनर्वसु हंड्रेड एंड टेन परसेंट रिजल्ट देगा।
अच्छा।
हाँ
लेकिन सर जो ये कुंडली है इसमें तो अ, मतलब लव मैरिज का तो नहीं है उनका।
नहीं नहीं, मैंने कंफर्म नहीं किया लव मैरिज, क्योंकि मेरे को बाकी कुंडली नहीं पता।
हम्म।
मैंने कहा लव मैरिज भी होती है, even Mars Venus extra marital affair भी है। मेरा खुद का मा, मार्स एंड वीनस है, मेरी तो हुई नहीं लव मैरिज, मैं उल्टा कैसे पढ़ा दूंगा आपको?
हाँ जी हाँ जी। इसमें मंगल की पावर भी कम है।
ऐसा कहा जाता है उसके साथ भाव का भी रिलेशन होना चाहिए, जब तक भाव का रिलेशन ही नहीं है तो लव मैरिज कहाँ से हो जाएगी? ठीक है ना, तो ये चीज है सर।
तो मा, इसमें मान लो मैं अगर आपको इस इस अ, अगर ये से पूरी अगर बताऊं कुंडली जैसे गुरु लगन में है।
सर ऐसे नहीं होता सर, वो कंसल्टेंसी आप किसी एस्ट्रोलॉजर से बात कर सकते हैं सर, या आप ये कोर्सेज सीखिए और टेक्निक को लगाइए सर, वो बात अलग हो गया ना सर, प्लीज माइंड नहीं करिए सर, हम्बल रिक्वेस्ट है।
अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा। जी जी। अच्छा अच्छा।
हाँ जी, गायत्री कपूर जी पूछिए, क्या पूछना चाह रही हैं, अनम्यूट करिए अपने आप को।
ठीक है।
नमस्कार सर। नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
सर मेरी डॉटर का सातवें घर में मार्स और केतु है। तो मतलब चौबीस साल है उसकी एज।
हम्म,
तो मतलब मार्स के साथ केतु, जैसे आपने बताया कि केतु जो है वो तो अ, वैराग्य का कारण है। तो मार्स और केतु वाले की शादी तो लेट मैरिज है, पर है तो ना?
हाँ मैरिज तो है, किसने कहा नहीं है?
ठीक है सर।
देखो आपने अपना बेटी वाली बात बोली, मैं प्यार से बेटी के लिए बात कह रहा हूँ, याद रखना फेरे जरूर करा लेना पंडित से जो भी है, लेकिन go for additional court marriage पहले कराना और फेरे बाद में जाकर कराना।
ठीक है sir, thank you sir.
कभी जिंदगी में याद करोगे किसी ने सही सलाह दी दी थी आपको।
Thank you sir.
Sir ऐसा भी अपने ब्लड रिलेशन का चार्ट नहीं दे सकते हम?
किसने कहा? कौन ऐसे ब्रह्म ज्ञानी व्यक्ति पैदा हो गए? ऐसा क्या होता है?
सर नहीं तो कोई फायदा ही नहीं है एस्ट्रो सीखने का।
हाँ वही तो मैं कह रहा हूँ, अरे बड़े बड़े ब्रह्म ज्ञानी पड़े हैं। चलिए ठीक है, मैं एक बार फिर सबको बताना चाह रहा हूँ, ये कोर्स कल से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, सात बजे शुरू होगा। जिनको एनरोल कराना है, सीखना है technique, best of the best technique I will provide in the class itself, आप सीखिएगा। डेली क्लास रहेंगी, Monday to Friday five class रहेगी, रिकॉर्डिंग लाइफ टाइम के लिए मिलेगा। फीस मैंने पहले टू ट्रिपल सेवन थी, इस बार मैंने टू थ्री फोर फाइव कर दी है, so that everyone can get the gain of it, ठीक है। तो ये चीज है। वेमिका जी पूछिए, क्या पूछना चाह रहे हैं ममिका जी, अनम्यूट करिए अपने आप। हाँ
ये पूछना है कि अगर क्या नाम है गुरु लगन में हो और वो नमांशा में अष्टम भाव में चला जाता है तो वो डिवोर्स वाली टेक्निक तब भी लगेगी?
हाँ, काफी हद तक लगेगी उसके अंदर। फिर हमको राहु, शनि और केतु को भी देखना है।
अच्छा, राहु बारहवें घर में वीनस के साथ।
नहीं नहीं, वो सब बात वहीं आ गई ना सर, मैंने बताया था ना।
हाँ, समझ गया।
हाँ, तो ये, ये राहु वीनस ये भी इंटरकास्ट मैरिज भी देता है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी देता है, मैरिज में दिक्कत भी देता है, ठीक है। चलिए, have a good day, thanks a lot for joining this webinar.
ठीक।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट टाइम मिलते हैं। Thanks a lot once again to all of you.